नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं lowerpcs मुख्य परीक्षा को लेकर और रेलवे की एक और बम्पर भर्ती को लेकर। तो अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूँ। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं रेलवे की एक और 9000 पदों की बड़ी भर्ती को लेकर। जी हाँ दोस्तों, रेलवे ने एक और भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और इसका शॉर्ट नोटिस भी जारी कर दिया है। ये आपको दिखाने वाला हूँ। दोस्तों ये रहा आपके सामने नोटिस और ये जो विज्ञापन संख्या है ये है 2/2024, यानी कि टेक्नीशियन की एक ये बड़ी भर्ती है जिसमें पदों की संख्या है 9000। दोस्तों आपको बता दूं, टेक्नीशियन जो भर्ती होती है इसमें आप सभी अप्लाई कर सकते हैं, 12वीं पास वाले, और जिनके पास साइंस से 12वीं है वो सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और आपका इसमें जो है विज्ञापन जो आपका देखने को मिलेगा वो इसी मंथ देखने को मिल जाएगा, यानी कि फरवरी 2024 में। और जो आप आवेदन कर सकते हैं वो मार्च अप्रैल में आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें जो आपकी परीक्षा होगी दोस्तों, जो सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, ये आपका अक्टूबर से दिसंबर 2024 तक, यानी कि 2 महीने चलेगा। और इसमें आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो होगा नेक्स्ट ईयर फरवरी 2025 में, ठीक है। तो रेलवे में अगर आप सरकारी नौकरी लेने का सपना देखते हैं ना, तो भैया अभी से लग जाइए। एक आपके सामने वैकेंसी आ चुकी है लोको पायलट की और दूसरी वैकेंसी आपके सामने हो चुकी है टेक्नीशियन की। बिल्कुल जी जान से मेहनत कीजिए क्योंकि बहुत कंपटीशन होता है। देखिए जो लोको पायलट की भर्ती होती है इसमें थोड़ा कंपटीशन कम होता है, लेकिन जो टेक्नीशियन होता है ना इसमें हर लेवल का छात्र अप्लाई करता है। तो यहाँ कंपटीशन बहुत ही अच्छे लेवल का होता है और बिल्कुल ढंग से जी जान से अभी से लग जाइए, ठीक है। और जो भी अपडेट इसको लेकर होगा वो आपको मैं सबसे पहले इस चैनल पर दे दूंगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों बात कर लेते हैं lowerpcs मुख्य परीक्षा को लेकर। आप सबको मैंने बता दिया है कि 2024 में, यानी कि इसी साल आप lowerpcs की मुख्य परीक्षा देने वाले हो, ये बात एकदम कंफर्म है। और इसका विज्ञापन भी आपको जल्द देखने को मिल जाएगा। आने वाले 2 से 3 महीने के अंदर आपको lowerpcs का विज्ञापन देखने को मिल जाएगा। अब मैंने 2-3 दिन पहले, है ना, लगभग 2 दिन पहले एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में आपको मैंने आप सभी को ये बताया था कि इतने परसेंटाइल वाले lowerpcs की मुख्य परीक्षा दे सकते हैं। और उस वीडियो को बनाने के बाद बहुत सारे छात्रों में नाराज़गी उत्पन्न हो गई।
ठीक है, और उनकी नाराज़गी ये थी कि सर आप गलत बोल रहे हैं, आपने बहुत ज़्यादा नंबर बताए हैं, ज़्यादा परसेंटाइल बताया है, इससे कम परसेंटाइल वाला भी लोअर मुख्य परीक्षा देगा। उन छात्रों का कहना ये था। देखिए भाई, अगर आप Sarkari Gyan 4 You channel पर जुड़े हैं तो आपको मैं एक बात क्लियर कर दूं, मैं कभी भी किसी भी छात्र को झूठी खुशी नहीं दूंगा। हाँ, बहुत सारे यूट्यूबर ये काम करते हैं कि कम कट ऑफ बताकर और उल्टा सीधा व्यूज़ लेते हैं और छात्रों को भ्रमित करते हैं और छात्रों को झूठी खुशी प्रदान करते हैं। अगर आप Sarkari Gyan 4 You पर जुड़े हैं तो कभी भी आपको झूठी खबर या झूठी खुशी नहीं दी जाएगी। मैं आपको झूठी खुशी देने के लिए ये बोल दूं कि आपका इतने नंबर पर मुख्य परीक्षा देने का मौका मिल जाएगा, तो भाई ये मेरे जो रूल हैं, जो मेरे चैनल के नियम हैं, ये बात उसके खिलाफ हो जाएगी। ठीक है, मैं इतना कह सकता हूँ। देखिए, बहुत सारे छात्र ये का कहना ये है कि 98 परसेंटाइल वाला भी मुख्य परीक्षा देगा, कुछ छात्रों का कहना ये है। तो भाई मैं इस बात को बिल्कुल सिरे से नकारता हूँ। 98 वाला परसेंटाइल वाला किसी भी हाल में lowerpcs की मुख्य परीक्षा नहीं देगा। ठीक है, इतना मैं कह सकता हूँ, 99 तो रहेगा ही रहेगा। 99 परसेंटाइल तो कन्फर्म है, इससे कम पर कोई भी चांस नहीं है कि आप lowerpcs की मुख्य परीक्षा दे दें। अगर आपको झूठी खुशी में जीना है तो आप जीते रहें। ठीक है, बाकी देखिए, अगर आपका 98 बन रहा है तो आप पटवारी का एग्ज़ाम दे सकते हैं आराम से, है ना, वीडियो एग्ज़ाम दे सकते हैं और आने वाली जो भी भर्ती आप दे सकते हैं, लेकिन lowerpcs नहीं दे पाएंगे, माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि लोअर UPSSSC का वो एग्ज़ाम है जहाँ हर लेवल का छात्र अप्लाई करता है। हर लेवल का छात्र जो कहीं भी सेलेक्टेड है ना, वो भी यहाँ अप्लाई करेगा। जबकि वीडियो में या वीपीओ में ऐसा नहीं होता। जो छात्र इससे ऊंचे पद पर सेलेक्टेड है तो वो वीपीओ नहीं भरता, या जिसके पास ट्रिपल सी नहीं है वो वीपीओ नहीं भरता, ट्वेल्थ लेवल की जॉब है और केवल 2000 ग्रेड पे है वो वीपीओ नहीं भरता। जो इंसान 2800 ग्रेड पे पर ऑलरेडी काम कर रहा है या 2400 पे काम कर रहा है वो 2000 ग्रेड पे का वीपीओ का एग्ज़ाम क्यों भरेगा? ठीक है, तो बहुत सारे छात्र UPSSSC में ऐसे होते हैं जो पटवारी या वीपीओ का या वीडियो का एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरते। ठीक है, लेकिन lowerpcs वो भर्ती है जहां हर लेवल का छात्र अप्लाई करेगा ही करेगा। ठीक है, तो आप इस भ्रम में बिल्कुल ना रहें कि 99 परसेंटाइल से कम पर आपको मुख्य परीक्षा देने का मौका मिल जाएगा। ठीक है, ये बिल्कुल गलत भ्रम आपने पाल रखा है। अगर आपने ये भ्रम पाला हुआ है तो कृपया करके इस भ्रम को अभी निकाल दीजिए, अगर आप लाइफ में सफल होना चाहते हैं तो और सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो। ठीक है, कंपटीशन का लेवल क्या है आप समझ नहीं रहे हैं, बिल्कुल नहीं समझ रहे हैं आप, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कृपया करके कंपटीशन का लेवल समझिए कि जॉब लेना किस लेवल तक कठिन हो चुका है। लेकिन जो मेहनत करता है, सच्ची लगन से मेहनत करता है, वो बिल्कुल सच्चाई को देखते हुए आगे बढ़ता है। उसे पता होता है कि भाई मैं ये मेन एग्ज़ाम दे पाऊँगा या नहीं दे पाऊँगा।
और जो ये बोल रहे हैं ना कि 98 पर हमें लोअर देने का मौका मिल जाएगा, तो भैया आप बिल्कुल भ्रम में जी रहे हैं, तो कृपया करके उस भ्रम के पर्दे से बाहर निकलिए, ठीक है। और मैंने फिर बोला हूँ कि मैं कभी भी यहाँ झूठी खुशी आपको देकर झूठे व्यूज़ नहीं लूँगा, ठीक है। 99 परसेंटाइल से, है ना, अगर कम पर आपको लोअर देने का मौका मिल जाए तो आप मुझे बता देना उस दिन, ठीक है दोस्तों। 99 तो कम से कम आपको चाहिए ही चाहिए लोअर देने के लिए, क्योंकि यहाँ हर लेवल का छात्र अप्लाई करेगा। बस आपने तो केवल एक रट लगा रखी है कि एक परसेंटाइल पर 12,000 बच्चे होते हैं। भैया ऐसा नहीं होता, ये आपका आंकड़ा बिल्कुल गलत है। और मेरी बात सही है या नहीं है, जब लोअर का नोटिफिकेशन आएगा और इसके लिए मेन एग्जाम के लिए कट ऑफ आएगी, आपको पता लग जाएगा कि Sarkari Gyan 4 You चैनल पर जो बात बोली गई थी वो कितनी सही थी। आपको भरोसा तभी होगा, ठीक है दोस्तों। ये हो गया आज का वीडियो, और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।